आप देख रहे हैं आड़वेट नियूज खवर नालंदा से है नालंदा के दीपनगर थाना सेत्र अलाके के टार पर गाब में दवंगों ने घर में घुश कर महिला समेथ चार लोगों के साथ मारपीट की घटना को अंजाम दिया घटना के संबन्द में जक्मी के भाई सूरज कुमार ने बताया कि पारिवारी के विबाद के कारण दो महीने पूर्व में ही ससुराल बालो ने विबाहिता किरन कुमारी के द्वारा बच्ची को जन्म दिये जाने के उपरांत घर से बाहर कर दिया था उस वक्त ससुराल बालो के द्वारा दहेज की भी मांग की जा रही थी दहेज की मांग को पूरा नहीं करने पर ससुराल बालो ने विबाहिता किरन कुमारी को घर से बाहर कर दिया आज इसी पारिबारे की बिबाध को लेकर पती मुकेश कुमार सोनु कुमार सोनु यदव महेश यदव समेत 20 की संख्या में घर पर चर कर चारो के साथ मारपिट की घठना को अनجाम दिया है बिवाहिता के भाई सूरज कुमार ने कहा कि कीरन कुमारी की साधी लखरामबा गाव के मुकेस कुमार के साथ 2019 में हुई थी फिलहाल कीरन कुमारी के द्वारा दीपनगर थाना में नामजद पर मुकदमा दर्ज किया है पुलिस मामले की जाच में जुड़ गई है वह संबंध में दीपनगर थाना अध्यक्ष मुस्ताक अहमद ने कहा कि दोनों तरफ से आवेदन लिया गया है प्रथम द्रिस्या में मामला पारिबारिक जुरा हुआ है पुलिस हर बिंदु पर जाच कर रही है लिए मेरे ब्य пиш साधी हुई दोव सल साधी हुईती तब पिर कुछ दिन को आदेगो बच्चा बेटी हुई ते बेटी पइदा हुह तो रोज अत्हीर करता था कि बेटी क्यों पैदा हुई दहेज मांग रहता है बेटी मार्पिट के भेजा दिया घार तो दो चार मिन साथ मेरी बाहन आई हुई थी तब सोझे कि आज नकल सब समाझ जाएंगे फिर चली जाएगे तो फिर दहेज के और मांग करें और दहेज दो तब रखेंगी करेंगे नए हम सब असामत हुए तब फिर एक आई इसका पती मेरी बाहन का पती और उसके साथ मुसका नाम है मुकेस कुमार तो आज मार्पिट कहा लगी हुआ है मार्पिट हुआ ही लग आरो क्या नाम आपका मेरा सूरज कुमार नाम है